दोस्तों आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि शराब पीने के बाद आखिर उल्टी होती कियों हैं? तो जुड़े रहे हमारी वीडियो के साथ अंदर तक साथ ही यदि आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए शराब मुख्य रूप से अलकोहल से बनता है यह जानने के लिए शराब पीने के बाद लोग उल्टी क्यों करते हैं? हमें अलकोहल का अपने शरीर पर प्रवाब को समझना होगा इंसानी शरीर के जादतर अंग बौदिक छंता से सन्हित होते हैं खराब होने पर यह अंग खुद को ठीक भी कर लेते हैं उधारन के लिए लीवर खुद को 60% खराब होने के बाद भी ठीक कर सकता है अगर लीवर खुद को ठीक करने में असबल रहता है तो यह हमारे शरीव को अपने खराब होने का संकेत पेशता है जिसे हम पीलिया कहते हैं हाला कि कुछ अंग ऐसे भी होते हैं जिसमें स्वयम की भुद्धी मता नहीं होती है जैसे कि ब्लेंडर, ब्लेंडर का काम है यूरिन को पास करना लेकिन ब्लेंडर को यह नहीं पता होता की एक समय में कितना यूरिन निकालना है इस किरिया के लिए ये प्यूश गिरंथी पे निर्वर रहता है प्यूश गिरंथी एक प्रकार के द्रफ का उसरजन करती है जिसकी मात्रा ये निश्यत करती है कि ब्लेंडर को कितना urine निकालना है इस तरह से हमारे शरीर में पानी की कमी नहीं हो पाती प्यूज किरंती पे अल्कुछ का प्रभाव हमें समझना होगा जब हम अल्कुछ का उपभोग करते हैं तो ये प्यूज ग्रंती के द्रफ उसरजन की प्रकिरिया को धीमा कर देता है। द्रफ की कम मात्रा भोने से ब्रेंडर को ये लगता है कि ज़्यादा यूरिन पास करना है। और यही बज़य है कि शराप पीने के बाद लोगों को बार बार टारेट जाना पड़ता है। सिगरिट का प्रवाप ठीक इसका उल्टा होता है। आप लोगों ने देखा होगा कि जो लोग बहुत ज़्यादा सिगरिट पीते हैं वो कम बार सोचाले जाते हैं। ज़्यादा बड़े नशे करने वाले लोग तो एक-दो दिन तक शोचाले नहीं जाते हैं। वापस अल्कोहल की बात करें तो यह निश्कर्स निकाल सकते हैं कि अल्कोहल का उपयोग करने से शरीर में पानी की बेहत कमी हो जाती है। जिसे हैंग ओवर कह सकते हैं। अगर आपकी दिनचर्य सुबे से ठीक नहीं रही है और आपने ठीक से पूरे दिन खाना और पानी नहीं पिया है। तो शराब पीने के बाद उल्टी करने की समभावना बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। ऐसा गैस बनने के कारण वो सकता है। पानी की कमी से गैस बहुत तेजी से बनती है और आपको उल्टी करने के बहुत करीब ले जा सकती है। कुछ मुख्य कारण जो उल्टी के लिए जिम्मेदार हैं। नमबर एक गैस का बनना, नाचता या दोपेर का खाना ना खाने से बहुत गैस बनती है, नमबर दो, पानी की कमी, नमबर तीन, कोल्डिंग के साथ शराब पीना, नमबर चार, शराब में बहारी तत्व जादा मिलाना, जैसे सोडा, कोल्डिंग इत्यादी, शराब को कभी भी सोडा या कोल्डिंग के साथ नहीं पीना चाहिए, इसको अगर आप पीना चाहते हैं, तो कम मात्रा में पीजिए, या फिर पानी मिलाकर पीना ठीक रहता है, नमबर पांच, इच्छा ना होने पर भी शराब पीना, तो दोस्तों अमीद करते हैं, आपको आज पता चल क्या हो है कि शराब पीने के बाद किन लोगों को उल्टी की संबाबना ज़्यादा रहती है, वीडियो अच्छा रगा तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिए,